हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Pal pal real vlog में। आज की वीडियो में कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जो आपके घर के कामों को आसान कर सकते हैं और आपकी शेविंग भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले टिप्स मेरी होने वाली है इस तरीके की डिब्बे को लेकर, चाहे वो मेकअप की हो या फिर किसी क्रीम की हो या कोई भी डिब्बे ऐसी हो जिसका ढक्कन थोड़ा ढीला होता है और वो मतलब कि डिब्बे से अलग होता है, ढक्कन अलग होता है, डिब्बा अलग होता है। तो परेशानी तब आ जाती है इसमें कि कभी कभी ना हमारा ढक्कन ना खोया जाता है, जिससे हमारी डिब्बे में रखी हुई चीज़ ख़राब हो जाती है। तो ये मैंने मेकअप बॉक्स की एक डिब्बी उठाई है और इस जो मेकअप बॉक्स की डिब्बे का ना ढक्कन थोड़ा सा अलग है, तो इसे हम जॉइंट करेंगे एक जगह पर। तो यहाँ पर मैंने एक टेप ले ली है और इस टेप को ना मैं कट करके इस पर लगा दूँगी। कुछ इस तरीके से मैंने इस पर लगा दिया है। अब ये होगा कि जब भी हम इसे यूज करेंगे, एक तो इसका ढक्कन अलग नहीं गिरेगा, इसी में चिपका रहेगा, यानी कि इसमें जुड़ा रहेगा। और दूसरा ये फ़ायदा होने वाला है कि मतलब ये खोया नहीं जाएगा कभी भी। तो आप इस तरीके से अपने मतलब के काम आसान कर सकते हैं। इसकी अगली टिप्स है पाउडर के खाली डिब्बे को लेकर। जब भी हमारे घर में पाउडर ख़त्म हो जाता है तो उसका जो खाली बॉक्स होता है हम उसे उठाकर फेंक देते हैं, बिना ये सोचे समझे कि मतलब हम इसे दोबारा से रीयूज कर सकते हैं। इसकी प्लास्टिक बहुत ही अच्छी सी होती है और ये देखने में भी काफ़ी सुंदर होता है, तो क्यों ना इसको रीयूज कर लिया जाए। मार्केट से चीज़ खरीद के लेके आते हैं, कुछ चीज़ ऐसी होती हैं जो हम घर पे बना लेते हैं, तो क्यों ना हम घर पे भी बना सकते हैं उन्हें। तो यहाँ पर देखिए जो उसका ऊपर का पार्ट है ना इसका डिब्बे का, तो ये मैं हटा देती हूँ, काट कर हमें इसे निकाल देना है। अब हमें इसका कोई भी काम नहीं है। अभी नीचे का जो हिस्सा है इसका केवल हमें यही चाहिए है। इससे बनाएंगे हम एक बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइजर जो बहुत सारे कामों में यूज हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप इसे कहीं टांगना चाहते हैं तो इसमें एक होल कर दीजिए यहाँ पर किसी कील से, या फिर आप मेरी तरह भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं लगाऊंगी इसमें डबल साइड टेप जो होता है, मैं चिपकाऊंगी अपने घर में टाइल्स के ऊपर। तो टाइल्स पे चिपकाने में ना ये अच्छा रहता है क्योंकि इसकी ना काफ़ी अच्छी पकड़ होती है, ये गिरता नहीं है। तो इसे यहाँ पर देखिए मैं एक लेयर में तो चिपका दी हूँ और एक लेयर मुझे और चिपकानी है डबल साइड टेप की। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से अब ये चिपक चुका है। और अब देखिए इसे हम यूज कैसे करेंगे वो भी मैं आपको चलिए बताऊंगी। तो यहाँ पर देखिए आप इसमें ना अलग अलग चीज़ें रख सकते हैं, जैसे अपना चश्मा रख सकते हैं, चश्मा हमारे इधर उधर पड़ा रहता है तो वो रख सकते हैं आप अपना इसमें, या फिर आप इसे बाथरूम में रख लीजिए, इसमें आप सबके ब्रश और कोलगेट लगा के रख सकते हैं।
या फिर आप इसे kitchen में यूज कर सकते हैं। चाकू, कैंची वगैरह जो होती हैं, जितने भी टूल्स होते हैं हमारे kitchen में यूज होने वाले, वो सब आप इसमें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो यहाँ देखिए बहुत अच्छे से काम करेगा ये। और देखिए इसमें आप कंघे वगैरह भी रख सकते हैं। तो हमारे घरों में जो कंघे होते हैं टाइम पे मिलते नहीं है ना, तो वो आप इसमें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो मेरे पास ये अब रेडी हो चुका है बन के। अब मैं इसे चिपका देती हूँ यहाँ पर टाइल्स पर। यहाँ पर देखिए दीवार में हमने चिपका दिया है इसे। अब क्या करेंगे, हम इसमें अपने कंघे ऑर्गेनाइज कर देंगे। जब भी हम मतलब कि कंघे को खोजते हैं ना, तो काफ़ी सारा समय वेस्ट हो जाता है हमारा, कंघे एक जगह पर मिलते नहीं हैं। तो अब हमारे कंघे सब एक जगह पर हमें मिल जाएंगे। चलिए फ्रेंड, बढ़ते हैं अगली टिप्स की तरफ। ये बहुत ही खास होने वाली है। देखिए यहाँ पर मैंने कुछ चूड़ियाँ ली हुई हैं आपको दिखाने के लिए कि आप इसमें ना प्लास्टिक की चूड़ी ही यूज कीजिएगा। चाहे आपके पास कोई कंगन है वो ले लीजिएगा, या फिर एक चूड़ी भी आप ले सकते हैं, लेकिन कांच की चूड़ी से यहाँ पर काम नहीं चलेगा, कांच की चूड़ी टूट जाती है इसीलिए। और हमें चाहिए कुछ एक इस तरीके का डिब्बा जिसके ऊपर ढक्कन हो। ढक्कन वाला डिब्बा रहता है ना, तो वो सबसे बेस्ट होने वाला है। तो इससे मैं आज आपको बना के दिखाने वाली हूँ डस्टबिन, और बिल्कुल ऐसे ही वर्क करेगा जैसे कि मार्केट से ख़रीदा हुआ करता है। तो इसके लिए हमें करना क्या है, हमें लेनी है ये टेप, और इस टेप को हम लगाएंगे इस डिब्बे के ऊपर। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर मैं इस पर डिब्बे पे चिपका देती हूँ, ढक्कन और डिब्बे दोनों पर मैंने ये चिपका दी है। तो आप भी इसे इस तरीके से चिपका लीजिए। यानी कि हमें एक साइड से ना इसमें ज्वाइंट करना है ढक्कन को और डिब्बे को। देखिए, और आप इसे चेक कर लीजिएगा, थोड़ा खोल के बंद करके देख लीजिएगा कि ये सही से खुल रहा है या नहीं, या बंद हो रहा है सही से या नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो आप दोबारा से टेप हटा दीजिए इसकी और दोबारा से फिक्स कर लीजिए फिर। तो यहाँ पर ये बिल्कुल सही बैठ चुका है, अभी अच्छे से वर्क करेगा। ढक्कन आराम से खुल भी रहा है और ये बंद भी हो जा रहा है। तो बस आपको यही बात यहाँ पर चेक करनी है, क्योंकि हमने इसमें टेप लगाई है ना पीछे, तो थोड़ा उससे प्रॉब्लम हो सकती थी, तो लेकिन अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने अच्छे से चेक कर लिया है। अब लेंगे हम एक चूड़ी। तो आप चाहे तो चूड़ी को इस तरीके से ढक्कन के ऊपर भी अटैच कर सकते हैं, तो आपको टेप लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आपका काम ऐसे हो जाएगा। या फिर देखिए जैसे मैं यहाँ पर इसे सेट करूँगी चूड़ी को, आप वैसे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं यूज करूँगी डबल साइड टेप का। आपके पास डबल साइड वाली टेप नहीं है तो ये जो ट्रांसपेरेंट वाली टेप थी ना, ये वाली आप ले लीजिएगा, क्योंकि हम इसमें इस चूड़ी को अटैच करने वाले हैं। तो ये मैं लगा देती हूँ यहाँ पर इसमें, और इसके ऊपर अब हम चूड़ी का एक हिस्सा जो है ना एक साइड लगा देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमने ये लगा दिया है और ये बहुत ही अच्छा सा हमारा डस्टबिन बन गया है। ये देखिए, तो बिल्कुल अच्छे से खुल भी रहा है और बंद भी हो रहा है। तो ये मैंने बनाया अपने kitchen के लिए। अगर आप घर में के लिए बनाना चाहते हैं तो बड़ा डिब्बा लीजिएगा, बड़े डिब्बे में आप ज़्यादा कचरा रख पाएंगे। तो kitchen में देखिए हम खाना बनाते हैं, लेडीज़ से सब्जी छीलते हैं या छोटा मोटा कचरा होता रहता है तो हम इधर उधर रखते रहते हैं, जिससे हमारा kitchen भी गंदा रहता है, या फिर खुला रख देते हैं तो मक्खी मच्छर बैठते हैं और बदबू भी आ जाती है। तो अब आप इसमें ये रखिएगा, आपका kitchen भी गंदा नहीं होगा और मतलब कि स्मेल भी नहीं आएगी कहीं पर भी। और ढक्कन देखिए इसका अपने आप बंद हो जाएगा, जब आप इसे नीचे की तरफ रखोगे तो ये बंद हो जाएगा। देखिए इस तरीके से, है ना। अब आप इसमें कचरा रखते जाइए, जो भी आपका kitchen में कचरा होगा आपका kitchen बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए मैं कागज़ डाल के दिखा देती हूँ आपको। बस अब हमारा डस्टबिन बनके तैयार हो चुका है। तो इस तरीके से आप भी फ्रेंड थोड़ा सा अपना टाइम देकर अपने कामों को आसान कर सकते हैं और अपने काफ़ी सारे पैसे बचा सकते हैं। लाने को तो ख़रीद के मोल को भी ला सकते हैं, लेकिन इसमें पैसा भी जाता है। तो क्यों ना हम घर पे ही कुछ चीज़ें बना लें, अगर हम बना सकते हैं तो। मेरे लिए तो बहुत सुविधा हो गई है, क्योंकि अब मैं इसे kitchen में रखूँगी। जब भी मुझे कोई फालतू चीज़ इसमें डालनी होगी, जैसे कचरा वचरा होता है, सब्जी के छिलके होते हैं, तो मैं इसमें डाल दूँगी, मेरा काम आसान हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।